मध्य प्रदेश के राजगड जिले में मंगलवार को एक बोर्वेल में गिरी चार वर्षिय बच्ची की बुधवार, सुबह भुपाल के एक अस्पताल में इलाज के दौरान मौथ हो गई, जिसकी जानकारी न्यूज एजेंसी PTI ने दी. एक वरिष्ट अधिकारी ने बताया कि मंगलवार देर राद बच्ची को बोर्वेल से बाहर निकाले जाने के कुछ घंटे बाद ही उसकी मौथ हो गई. बताया गया कि बच्ची की पहचान माही के रूप में की गई, जिसे देर राद करीब 2.45 मिनट पर बोर्वेल से जीवित बाहर निकाला गया था और पच्चोर के सिविल हॉस्पिटल ले जाया गया, लिकिन रास्ते में ही उसकी हालत बिगड़ गई थी. मुख्य चिकितसा एवं स्वास्थे अधिकारी डॉक्टर किरन वाडिया ने बताया कि इसके बाद बच्ची को करीब 70 किलो मीटर दूर भोपाल में सरकारी हमीदिया चिकितसाले ले जाया गया, जहां सुबह करीब 6 बजे इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई. बताया गया कि पोस्ट मार्टम के बाद शव बच्ची के परिजनों को सौपा जाएगा. उन्होंने बताया कि यह घटना बोड़ा पुलिस थाने के तहट आने वाले पिपलिया रसोदा गाउं में हुई. ऐसे ही लगातार खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए B2B News चैनल को सब्सक्राइब करें और जार खंडी खबरी लाल फेस्बुक पेज को फ्लो कर दें ताकि पल-पल की खबर आप तक पहुँचे. धन्यवाद.